Hello dear students, welcome to the world CHEMISTAN. ये हमारा सॉल्यूशन चैप्टर का 12th वीडियो लेक्चर है। प्रीवियस वीडियो लेक्चर्स में हमने कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज को फिनिश कर लिया था। हमने टोटल 4 कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज अब तक पढ़े। Relative lowering in vapour pressure, elevation in boiling point, depression in freezing point and osmotic pressure. अब देखिए, अभी तक हमने जितने भी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज पढ़े थे उनसे मैंने कहा था कि जो मोलर मास ऑफ सॉल्यूट है उसको हम कैलकुलेट कर सकते हैं। हमने कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज में सीखा कि कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज का मोस्ट ऑफ यूज किसमें करते हैं, for the calculation of molar mass of the solute particles. ठीक है, उसमें हमने कहा सबसे बेस्ट मेथड भी कौन सा था, वो ऑस्मोटिक प्रेशर वाला मेथड था। ठीक है, ऑस्मोटिक प्रेशर से सबसे ज्यादा एक्यूरेटली क्या आता है, मोलर मास ऑफ सॉल्यूट आता है। बट देखिए क्या होता है, कुछ केसेस में अगर हम मास को कैलकुलेट करते हैं तो वो जो एक्सपेक्टेड थियोरेटिकल वैल्यू है उसके इक्वल नहीं आता है। कुछ कंडीशंस में ऐसा होता है कि जो मोलर मास हमने कैलकुलेट किया, ठीक है, बाय एक्सपेरिमेंट, वो जो थियोरेटिकल वैल्यू है मोलर मास की उसके इक्वल नहीं आता है। ठीक है, तो इसीलिए देखिए हमारे पास एक टॉपिक आता है AbnormalMolarMasses का। एबनॉर्मल का मतलब है जो नॉर्मल मोलर मास है वैसा नहीं आएगा, कुछ उसमें हमें एबनॉर्मेलिटी देखने को मिलती है। ठीक है, तो ये देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है इस चैप्टर का। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक अगर मैं बोलूं तो वही यही टॉपिक है AbnormalMolarMasses का, जिसमें हम आगे VantHoffFactor को इंट्रोड्यूस करेंगे। ठीक है, तो चलिए समझते हैं एबनॉर्मलMolarMass किन कंडीशंस में देखने को मिलता है। एबनॉर्मल का मतलब जैसा हमारा मोलर मास आना चाहिए, लाइक एसिटिक एसिड की बात करूं, C H three C double O H, तो एसिटिक एसिड का नॉर्मल मोलर मास कितना होता है, 60। बट मैंने सपोज करो एक्सपेरिमेंट किया और एक्सपेरिमेंट में 60 नहीं आ रहा है, तो उसके मास में कुछ एबनॉर्मेलिटी आ गई। अब वही चीज हम डिस्कस करेंगे भाई ऐसा किस केस में होता है, किस कंडीशन में ऐसी चीजें आती हैं जब नॉर्मल मोलर मास हमें देखने को नहीं मिलता है। ठीक है, तो देखिए जो एक्यूरेट वैल्यू होती है मोलर मासेस की, वो दो कंडीशंस होनी चाहिए उसके लिए। अगर हमें किसी भी मोलर मास का एक्यूरेट वैल्यू चाहिए, ठीक है, कोई सॉल्यूट हमने लिया उसके मोलर मास की एक्यूरेट वैल्यू होनी चाहिए, तो उसके लिए दो कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए। दो कंडीशंस कौन कौन सी, ठीक है, मैं ऊपर पहले लिख देता हूं, for accurate mass, for accurate mass अगर मैं बात करूं कि मास में कोई एबनॉर्मेलिटी नहीं आनी चाहिए, तो उसके लिए देखिए सॉल्यूशन को दो चीजें सेटिस्फाई करना चाहिए। एक तो क्या होना चाहिए, जो सॉल्यूशन होना चाहिए वो डाइल्यूट होना चाहिए, बहुत ज्यादा कंसंट्रेटेड नहीं होना चाहिए, ठीक है। The solution, जो सॉल्यूशन होना चाहिए, the solution should be, should be dilute, dilute होना चाहिए, बहुत हाईली कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन नहीं होना चाहिए, अदरवाइज वहां पे एक्यूरेट मास हमें देखने को नहीं मिलता है, वहां मास में एबनॉर्मेलिटी आ जाती है। क्यों आ जाती है? क्योंकि ध्यान दीजिए, सॉल्यूशन अगर डाइल्यूट नहीं होगा, बहुत ज्यादा कंसंट्रेटेड होगा, तो कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन में क्या होता है, जो पार्टिकल्स होते हैं वो एक दूसरे के साथ इंटरैक्ट करना शुरू कर देते हैं, as well as with the solvent also. Solvent के साथ भी वो क्या करना स्टार्ट कर देते हैं, इंटरैक्शन करना स्टार्ट कर देते हैं ना, जुड़ने लगते हैं, एसोसिएट होने लगते हैं, उसका इंटरैक्शन होने लगता है। तो इसलिए जो मोलर मास वहां पे आता है वो वहां पे एबनॉर्मल हो जाता है, ठीक है। क्योंकि भाई जब इंटरैक्शन शुरू हो जाएगा तो वेपर प्रेशर में क्या आ जाएगा, चेंज आ जाएगा, वेपर प्रेशर में चेंज हो जाएगा, तो जो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज हैं उनमें क्या आ जाएगा, डिफरेंस आ जाएगा, ठीक है, जैसा होना चाहिए था वैसा नहीं होगा, ठीक है। और दूसरा जो कंडीशन होना चाहिए कि हमें एक्यूरेटली मास मिले, जो सॉल्यूट है वो ना तो सॉल्यूशन में एसोसिएट होना चाहिए ना ही डिसोसिएट होना चाहिए, है ना। The solute, the solute must not, must not dissociate, dissociate और एसोसिएट, और एसोसिएट इन द सॉल्यूशन, ठीक है, इन सॉल्यूशन, ये कंडीशन होनी चाहिए हमारी दूसरी। जो सॉल्यूट है ना तो वो डिसोसिएट होना चाहिए ना तो एसोसिएट होना चाहिए, क्योंकि अगर ऐसा होगा तो नंबर ऑफ पार्टिकल में क्या पड़ेगा, डिफरेंस आएगा नंबर ऑफ पार्टिकल में, ठीक है, या तो नंबर ऑफ पार्टिकल बढ़ेंगे या नंबर ऑफ पार्टिकल घट जाएंगे। भाई सपोज करिए डिसोसिएशन हो रहा है तो नंबर ऑफ पार्टिकल बढ़ने लगेंगे एक्सपेक्टेड से, एसोसिएशन हो रहा है तो नंबर ऑफ पार्टिकल घटने लगेंगे। और कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज किस पे डिपेंड करती हैं, नंबर ऑफ पार्टिकल्स पे डिपेंड करती हैं, बात समझ रहे हैं। तो अगर नंबर ऑफ पार्टिकल्स में डिफरेंस आने लगेगा तो क्या आएगा, जो वहां पे मास है फिर वो एक्यूरेट नहीं आएगा, क्योंकि सारी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज क्या होने लगेंगी, चेंज होने लगेंगी। तो अगर ये दोनों कंडीशंस हम फॉलो कर रहे हैं, solute should be dilute and the solution should be dilute and solute must not dissociate और एसोसिएट, तब तो हमारा एक्यूरेट मास आएगा। लेकिन अगर हमने इन कंडीशंस को फॉलो नहीं किया तो जो हमारा मोलर मास है वो एक्यूरेट नहीं आएगा और उसके अंदर क्या देखने को मिलेगी, हमें एबनॉर्मेलिटी देखने को मिलेगी। बात समझ रहे हैं, क्लियर है?
एबनॉर्मेलिटी कब आएगी? अब जैसे हमने कोई इलेक्ट्रोलाइट ले लिया, इलेक्ट्रोलाइट को मैं डालूंगा वाटर के अंदर या किसी सॉल्वेंट के अंदर, तो वो क्या डिसोशिएट हो सकता है। डिसोशिएट होगा तो नंबर ऑफ पार्टिकल बढ़ जाएंगे, उससे कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज क्या हो जाएंगी, नंबर ऑफ पार्टिकल बढ़ेंगे तो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी बढ़ जाएगी। और एक चीज ध्यान रखिए, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी मोलर मास के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है। तो अगर कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी बढ़ेगी तो मोलर मास क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी मोलर मास के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, ये बात मैं आपको बताना चाहता हूं, ठीक है। ये एक स्टार पॉइंट नोट करिएगा, ठीक है। हमने जितने भी फॉर्मूले अभी तक पढ़े हैं सब में आप देख सकते हैं कि कोई भी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी ले लूं वो सॉल्यूट के मोलर मास के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है। कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी वो किसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, मोलर मास ऑफ सॉल्यूट के, ठीक है। मोलर मास ऑफ सॉल्यूट, ठीक है, सॉल्यूट के मोलर मास के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। आप किसी भी फॉर्मूले में देख लीजिए, P A naught minus P A divide by P A naught is equal to X B. X B है तो मोल फ्रैक्शन है, मोल फ्रैक्शन क्या होता है, जो भी उसका मोल होगा molar divide by molar mass, तो मोलर मास तो नीचे ही आता है ना, है ना, ऊपर मोल की वैल्यू रखेंगे, बात समझ रहे हैं। तो जो भी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है वो मोलर मास ऑफ सॉल्यूट के क्या होता है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। Pi is equal to C R T में देख लीजिए, सी को लिखेंगे फिर मोल पर लीटर, मोल को फिर लिखेंगे mass divide by molar mass, तो मोलर मास फिर डिवाइड में आ जाएगा। तो every colligative property is inversely proportional to molar mass of the solute. इसीलिए हम बोल रहे हैं अगर कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी बढ़ी तो मोलर मास घट जाएगा और कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी घटी तो मोलर मास बढ़ जाएगा। बात समझ रहे हैं, इसी चीज पे सब कुछ डिपेंड कर जाएगा कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज की वैल्यू के ऊपर। क्लियर? अब चलिए देखिए दो कंडीशंस हम देखते हैं। हमने कहा एक हो सकता है एसोसिएशन या दूसरा हो सकता है डिसोसिएशन, ठीक है। तो एसोसिएशन और डिसोसिएशन की कंडीशन में क्या होगा, जैसे सबसे पहले मैं बात करूं, ठीक है, सबसे पहले मैं सपोज करिए यहाँ पे फर्स्ट पॉइंट लेता हूं, एसोसिएशन ऑफ सॉल्यूट पार्टिकल। पहले एसोसिएशन की बात कर लेते हैं, association of solute particles, solute particles, ठीक है, एसोसिएशन ऑफ सॉल्यूट पार्टिकल्स। देखिए नॉर्मली क्या होता है, कुछ पर्टिकुलर सॉल्वेंट के अंदर, जनरली ज्यादातर वो सॉल्वेंट कैसे होते हैं, नॉन पोलर सॉल्वेंट के अंदर जो सॉल्यूट मॉलिक्यूल्स हैं वो एसोसिएट होने लगते हैं, ठीक है। जो सॉल्यूट मॉलिक्यूल्स हैं वो एसोसिएट होने लगते हैं। जैसे मैं देखो मैं बात करूं एसिटिक एसिड की, ठीक है, तो two mole of acetic acid अगर कंबाइन हो जाए तो देखिए वो डाइमर फॉर्मेशन कर लेते हैं, ठीक है। दो C S three C double O H के मॉलिक्यूल्स आपस में जुड़ के हाइड्रोजन बॉन्डिंग करते हैं और वो इस तरीके से C S three C double O H के ट्वाइस टाइप का एक मॉलिक्यूल बना देते हैं। ऐसा कैसे होता है? ऐसा हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से होता है। जैसे मैं आपको दिखाऊं तो देखिए सपोज करिए इधर से मैंने ये एसिटिक एसिड का मॉलिक्यूल बनाया, ठीक है। इधर से मैंने यहाँ से C H three C double bond O O H, ये हो गया एक एसिटिक एसिड का मॉलिक्यूल, ठीक है। अपोजिट साइड से देखिए, दूसरी साइड से भी मैंने एक एसिटिक एसिड का मॉलिक्यूल बनाया, इधर से सी एच थ्री, ठीक है, C double bond O O H. अब देखिए इसका ऑक्सीजन और इसका हाइड्रोजन, ठीक है, ये ऑक्सीजन और ये वाला हाइड्रोजन और ये हाइड्रोजन, ये वाला ऑक्सीजन आपस में क्या कर लेंगे, हाइड्रोजन बॉन्ड के थ्रू अटैच हो जाएंगे। बात समझ रहे हैं? तो देखिए ये जो मोनोमर्स थे ये मिलके क्या दो एक बन जाएंगे, डाइमर बन जाएंगे, है ना। ये डाइमर हो गया एक तरीके से, डाइमराइज हो गया मॉलिक्यूल, ठीक है। तो डाइमर फॉर्मेशन की वजह से देखिए नंबर ऑफ पार्टिकल एक्सपेक्टेड से क्या हो जाएंगे, कम। अब सपोज करिए आपने हंड्रेड मॉलिक्यूल्स यहां पे डाले थे, तो वो जुड़ के कितने मॉलिक्यूल्स हो जाएंगे, फिफ्टी मॉलिक्यूल्स हो जाएंगे, हो जाएंगे क्योंकि दो मिलके एक बनेगा, तो हंड्रेड डाला होगा तो इधर फिफ्टी हो जाएगा, टू हंड्रेड डाला होगा तो हंड्रेड डाला मिल जाएगा, थाउजेंड डाला होगा तो वो कितना हो जाएगा, फाइव हंड्रेड हो जाएगा, जस्ट आधा हो जाएगा। और सोचिए नंबर ऑफ पार्टिकल अगर कम हो गए, पहले तो जब इधर हमने लिया तो नंबर ऑफ पार्टिकल ज्यादा थे, बट जब हमने उसको सॉल्वेंट के अंदर डाल दिया तो नंबर ऑफ पार्टिकल एक्सपेक्टेड से कम हो गए। अगर नंबर ऑफ पार्टिकल्स कम हो जाएंगे, ठीक है, नंबर ऑफ पार्टिकल बाई अगर एसोसिएशन होगा तो ऑब्वियस सी बात है कि नंबर ऑफ पार्टिकल्स क्या होंगे, नंबर ऑफ पार्टिकल्स एसोसिएशन के केस में, है ना, पार्टिकल्स वो क्या हो जाएंगे, डिक्रीज होने लगेंगे, डिक्रीजेस, है ना। अगर एसोसिएशन होगा तो नंबर ऑफ पार्टिकल क्या करेंगे, डिक्रीज करेंगे। और अगर नंबर ऑफ पार्टिकल डिक्रीज करेंगे तो इसका मतलब क्या होगा, जो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है वो डिक्रीज करेगी। बात समझ रहे हैं, जो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है वो कम होने लगी, क्योंकि कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी किस पे डिपेंड करती है, नंबर ऑफ पार्टिकल्स पे डिपेंड करती है। तो अगर नंबर ऑफ पार्टिकल घटेंगे तो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी भी कम होने लगेगी। अच्छा, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी मोलर मास की क्या होता है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो अगर कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी कम होगी तो जो मोलर मास आएगा वो कैसा आएगा, ज्यादा आएगा। मोलर मास जो आएगा वो कैसा आएगा, वो ज्यादा आएगा। बात को समझिए, ठीक है। नंबर ऑफ पार्टिकल घटे तो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी भी घटी, और कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी घटी तो मोलर मास क्या आना चाहिए, फिर ज्यादा आ जाने लगेगा। क्लियर है, बात समझ रहे हैं? तो एसोसिएशन में केस में क्या हो जाएगा, एसोसिएशन की केस में, ठीक है, जो मोलर मास की वैल्यू है वो क्या आने लगेगी, ग्रेटर देन थियोरेटिकल वैल्यू। जैसे थियोरेटिकली हमारा मोलर मास कितना आना चाहिए था, सिक्सटी। एसिटिक एसिड का मोलर मास अगर मैं बोलूं तो सिक्सटी, और जब वो डाइमर बना लेगा तो कितना आने लगेगा, वन ट्वेंटी आएगा, क्योंकि दो मिलके एक बन गया है ना। इसका मोलर मास कितना होता है, सिक्सटी, डाइमर बन गया तो वन ट्वेंटी, तो मोलर मास क्या हो जाएगा, वो बढ़ जाएगा। बात क्लियर है, ठीक है। तो ये आप लॉजिक याद रखिएगा यहाँ पे कि नंबर ऑफ पार्टिकल एसोसिएशन के बाद घटने की वजह से कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी घट जाएगी, और कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी मोलर मास के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है फॉर the solute, तो इसलिए उसका मोलर मास क्या होने लगेगा, इंक्रीज होने लगेगा।
क्लियर है? सेम देखिए कंडीशन देखने को मिलती है हमारी किसमें, सेम कंडीशन देखने को मिलती है हमें बेंजोइक एसिड में भी, ठीक है। ऐसे 2 मोल ऑफ बेंजोइक एसिड ले लूं मैं, दूसरा एक एग्जांपल, ठीक है। ये तो एसिटिक एसिड हमने लिया हुआ था, एसिटिक एसिड का एग्जाम्पल लिया हुआ था। ऐसे ही मैं देखो बेंजोइक एसिड का एग्जाम्पल ले लूं, ठीक है, बेंजोइक एसिड, बेंजोइक एसिड, तो इस केस में भी देखिए क्या हो जाता है, 2 मोल ऑफ बेंजोइक एसिड मैं लूंगा, two C six H five C double O H, ये भी डाइमराइज हो जाता है, क्या बनाता है, ठीक है, C six H five C double O H का ट्वाइस। ध्यान दीजिए, ऐसा नॉर्मली देखिए एसिड का जो ये एसोसिएशन है ये नॉन पोलर सॉल्वेंट के अंदर होना चाहिए, है ना, नॉन पोलर सॉल्वेंट, ठीक है। ये जो कुछ भी हो रहा है ज्यादातर वो नॉन पोलर सॉल्वेंट, क्योंकि वैसे तो एसिटिक एसिड क्या है, एच प्लस रिलीज करने की टेंडेंसी भी रखता है, बट वो किसमें होता है, वो पोलर सॉल्वेंट्स में होता है। अगर मैं पोलर सॉल्वेंट में डालूंगा तब ये ऐसे एसोसिएट नहीं होगा, फिर तो ये डिसोसिएट हो जाएगा, है ना, फिर तो ये C S three C double O H H I N निकाल देगा। हमें पता है एसिटिक एसिड अच्छा एसिड होता है ऑर्गेनिक फैमिली का, है ना, सेकंड नंबर का एसिड है, सल्फोनिक एसिड सबसे अच्छे होते हैं, फिर उसके बाद कार्बोक्सिलिक एसिड आते हैं। तो यहाँ पे देखिए अगर मैं इसको पोलर सॉल्वेंट के अंदर डालूंगा तब तो ये H plus निकाल देता, फिर ये ऐसे डाइमराइज नहीं होता, ठीक है। यहाँ पे कैसा सॉल्वेंट हम लेते हैं, अगर एसोसिएशन हो रहा है तो यहाँ पे ज्यादातर नॉन पोलर सॉल्वेंट लिया जाता है, ठीक है, नॉन पोलर सॉल्वेंट, उसमें ये एसोसिएशन करते हैं नॉन पोलर सॉल्वेंट्स के कंडीशन में। तो बिल्कुल वैसे ही ये भी हाइड्रोजन बॉन्ड बना लेता है, ठीक है। दो टू मोल्स यहाँ पे क्या है हमारे पास, बेंजोइक एसिड, इधर से आएगा एक benzoic acid C six H five, ठीक है, C double O H C O O H, और इधर से भी आएगा एक बेंजोइक एसिड, ठीक है, C six H five C O O H C O O H, और ये मिलकर आपस में क्या बना देंगे, हाइड्रोजन बॉन्ड का फॉर्मेशन कर लेंगे। ये ऑक्सीजन इस हाइड्रोजन के साथ, ये ऑक्सीजन इस हाइड्रोजन के साथ, इनमें भी हाइड्रोजन बॉन्ड की वजह से ये भी क्या हो जाएंगे, सिमिलरली जस्ट ऊपर की तरीके से ये भी डाइमर बना लेगा due to hydrogen bonding. Clear है, बात समझ रहे हैं? तो इसमें देखिए मोलर मास इसका कितना आना चाहिए था, ठीक है, आना चाहिए था 122। एक बेंजोइक एसिड का मोलर मास कितना है 122, काउंट करेंगे आप 122, जबकि इसका मोलर मास कितना हो जाएगा 244 आफ्टर एसोसिएशन। बात समझ रहे हैं, क्लियर है? लॉजिक वही है, नंबर ऑफ पार्टिकल कम होंगे, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी घटेगी, मोलर मास बढ़ जाएगा। क्लियर? यही कंडीशन होती है एसोसिएशन की। ऐसे डाइमर बन सकता है, ट्राइमर बन सकता है, टेट्रामर बन सकता है, ठीक है, ये बेंजीन था भाई यहाँ पे, ठीक है, तो डाइमर, ट्राइमर, टेट्रामर, पॉलीमर बन सकते हैं ऐसे। क्लियर है? तो उस सारे कंडीशन में क्या होगा, यही, ठीक है, यही लॉजिक हमारा लगने वाला है। अब देखिए दूसरी बात करते हैं हम डिसोसिएशन की। ये तो बात हो गई किसकी, एसोसिएशन की। अब हम बात करेंगे सिमिलरली डिसोसिएशन की। तो ध्यान से देखिए डिसोसिएशन में क्या होगा, ठीक है, ये हमारा सेकंड पार्ट होगा डिसोसिएशन, ठीक है, पार्ट टू।
ठीक है, dissociation of solute molecules, dissociation of solute molecules, ठीक है। फिर से देखिए मैं उसी का जस्ट रिवर्स लॉजिक आपको देने वाला हूं, है ना, जो अभी पीछे लॉजिक दिया हमने उसी का जस्ट रिवर्स लॉजिक देने वाले हैं। अब जैसे सपोज करिए कोई इलेक्ट्रोलाइट है, ठीक है, इलेक्ट्रोलाइट, Electrolytes नॉर्मली क्या करते हैं, वो अगर अपने सॉल्वेंट में जाते हैं तो वो डिसोशिएट होने लगते हैं। Electrolytes जैसे मैं बोलूं कोई भी एसिड ले लिया, ठीक है, एसिड्स ले लिए, बराबर, बेसेस ले लिए, बेसेस ले लिए कोई, ठीक है, एंड सॉल्ट्स ले लिए, एंड सॉल्ट्स। तो इनको ज्यादातर अगर हम पोलर सॉल्वेंट के अंदर डालें तो ये सारे एसिड्स, बेसेस एंड सॉल्ट्स का क्या होने लगता है, डिसोसिएशन होने लगता है, होने लगता है। इनका सबका क्या होता है, डिसोसिएशन होता है, डिसोसिएशन होने लगता है, ठीक है। किसी भी अगर पोलर सॉल्वेंट के अंदर डालते हैं, जैसे NaCl को पानी के अंदर डाला, Na plus Cl minus में टूट जाएगा, ठीक है, KCl को पानी के अंदर डाला, K plus Cl minus में टूट जाएगा। बात समझ रहे हैं? तो लाइक सपोज करिए KCl को हमने डाला पानी के अंदर, ठीक है, तो वो किसमें टूटने लगेगा, K plus Cl minus में, K plus plus Cl minus में। अब यहां ध्यान दीजिए क्या हो जाएगा कि हमने सपोज करिए 100 पार्टिकल्स डाले थे, वो टूट के हमें कितने देने लगेंगे, 200 पार्टिकल्स। बात समझ रहे हैं? क्योंकि भाई यहाँ डिसोसिएशन होगा तो KCl डालूंगा तो अगर सपोज करिए एक मॉलिक्यूल मैंने डाला है KCl का, तो यहां से तो दो हमारे पास आयंस प्रोड्यूस होंगे ना, एक K plus एक Cl minus. तो सिमिलरली अगर हमने 100 पार्टिकल्स डाले थे यहाँ पे KCl के, तो वो हमें 200 पार्टिकल्स दे देगा। और फिर देखिए अब यहां अगर नंबर ऑफ पार्टिकल्स इंक्रीज करेंगे, नंबर ऑफ पार्टिकल्स इंक्रीज करेंगे, तो जो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है इसकी वजह से होगा क्या, नंबर ऑफ पार्टिकल बढ़ेगा तो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी बढ़ेगी, ठीक है। जो, जो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है वो भी क्या करने लगेगी, इंक्रीज करने लगेगी। और अगर कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी इंक्रीज करेगी तो फिर मोलर मास क्या करेगा, डिक्रीज करेगा। Molar mass inversely proportional to colligative property, है ना, पीछे हमने बोला मोलर मास डिक्रीज करने लगेगा, मतलब जितना मोलर मास आना चाहिए उतना आएगा नहीं। जो एक्सपेरिमेंटल मोलर मास होगा वो थियोरेटिकल से क्या आने लगेगा, कम आने लगेगा। थियोरेटिकली जितना मोलर मास आना चाहिए था सॉल्यूट का वो नहीं आएगा। बात क्लियर है, बात समझ रहे हैं, ठीक है। ऐसे कोई भी हमारे पास चाहे एसिड हो, चाहे बेस हो, चाहे सॉल्ट हो, ठीक है, लाइक सपोज करिए Na2SO4 है, ठीक है, Na2SO4 sodium sulphate, तो यहाँ पे तो पार्टिकल्स देखिए कितने हो जाएंगे, अगर एक मॉलिक्यूल टूटेगा तो थ्री है ना, one mole of molecule three moles of ion दे देगा, टू एन ए प्लस आ जाएगा, ठीक है, एंड प्लस सल्फेट आयन मिल जाएगा। बात समझ रहे हैं, क्लियर है? तो इस तरीके से अगर डिसोसिएशन होता है किसी भी सॉल्ट का, किसी भी एसिड का, किसी भी बेस का, अब जैसे मैंने एसिटिक एसिड पीछे लिया, वो नॉन पोलर सॉल्वेंट में लिया, अब एसिटिक एसिड किसी पोलर सॉल्वेंट में ले लो तो वो भी डिसोसिएट ही होगा, C S three C double O ध्यान दीजिएगा, ये क्वेश्चन में आप ध्यान से पढ़िएगा, एसिटिक एसिड का क्या बोल रहा है, एसोसिएशन बोल रहा है या डिसोसिएशन बोल रहा है, है ना, वो क्वेश्चन में लिखा रहता है, नहीं तो आप सॉल्वेंट को ध्यान दीजिए, नॉन पोलर सॉल्वेंट बोला तो एसोसिएशन होगा, पोलर सॉल्वेंट बोला तो, तो फिर ये डिसोसिएट होगा, C S three C double O minus बनाएगा एंड प्लस एच प्लस बनाएगा, फिर तो ये डिसोसिएशन वाला केस हमें यहाँ पे लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो इस चीज को जरूर आप ध्यान दीजिएगा, जब भी एसिटिक एसिड बेंजोइक एसिड की बात करें तो वहां पे आप सॉल्वेंट देख लीजिए, या क्वेश्चन में डायरेक्ट अगर लिखा हुआ है तो उसको पहले ध्यान दीजिए, वो क्या बोलना चाह रहा है, एसोसिएशन बोलना चाह रहा है या डिसोसिएशन बोलना चाह रहा है, ठीक है। अब चलिए ये दो चीजें हमने समझ ली, एसोसिएशन एंड डिसोसिएशन के बारे में हमने समझ लिया और इससे मोलर मास पे क्या इफेक्ट पड़ेगा वो भी हमने समझ लिया, ठीक है। अब देखिए, अब पीछे के जितने भी हमने फॉर्मूलाज पढ़े फिर वो तो इनके लिए गलत हो जाएंगे। अगर Electrolytes की मैं बात करूंगा, एसिड बेस सॉल्ट एसोसिएशन की कंडीशन, ये डिसोसिएशन की कंडीशन, इनकी बात करूंगा तो इसमें तो वो चार के चारों फॉर्मूले क्या हो जाएंगे, फिर रॉन्ग हो जाएंगे, उनसे जो मोलर मास निकलेगा वो सही वैल्यू नहीं आएगा। तो फिर उन चारों फॉर्मूलाज में जो हमने कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज के चारों फॉर्मूलाज पढ़े हैं उनमें क्या करना पड़ेगा, करेक्शन करना पड़ेगा, ठीक है। तो उसके लिए देखिए वॉन्ट हॉफ भाई साहब ने हमें एक फैक्टर दिया जिसको हम बोलते हैं VantHoffFactor, जिसको अगर हम उन चारों फॉर्मूलेज, फॉर्मूलाज में इंट्रोड्यूस कर दें तो वो फॉर्मूला फिर हमें एक्यूरेट वैल्यू मोलर मास की देने लगता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए अब चलते हैं हम मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट पे, VantHoffFactor के ऊपर, ठीक है। मैंने ऊपर ही हेडिंग डाला था AbnormalMolarMasses के साथ VantHoffFactor, ठीक है। तो अब ध्यान दीजिए VantHoffFactor क्या होता है, कैसे कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। VantHoffFactor, ज्यादातर न्यूमेरिकल जो आने के चांसेस होते हैं वो VantHoffFactor को इंक्लूड करते हुए आने के चांसेस होते हैं। पीछे जितने भी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज के फॉर्मूलाज पढ़े अब उनको हम कन्वर्ट करेंगे, उनको हम चेंज करेंगे VantHoffFactor के साथ, ठीक है। तो देखिए VantHoffFactor को आई से डिनोट करते हैं और नॉर्मली VantHoffFactor होता क्या है, जो भी हमने नॉर्मल मोलर मास देखा है सॉल्यूट का, सॉल्यूट के फॉर्मूले से उसका नॉर्मल मोलर मास हमें पता चल सकता है। जैसे एसिटिक एसिड ले लो, एसिटिक एसिड का नॉर्मल मोलर मास तो भाई सबको पता है कितना आना चाहिए, normal molar mass acetic acid का 60 आना चाहिए, ठीक है। अब फिर हमने जाके उसको क्या किया, उसको एक्सपेरिमेंटली निकाला, जो कि क्या होगा हमारे पास ऑब्जर्व्ड मोलर मास, या मतलब जो हम किसकी वजह उससे निकालना है, जो पीछे हमने फॉर्मूलाज पढ़े उससे निकालना है, तो वो क्या हो जाएगा ऑब्जर्व्ड मोलर मास। तो VantHoffFactor आई की वैल्यू क्या होती है, normal molar mass divided by observed molar mass या AbnormalMolarMasses. भाई एबनॉर्मेलिटी आएगी, हमने कहा कि एसोसिएशन या डिसोसिएशन की वजह से मास में क्या आएगी, एबनॉर्मेलिटी आएगी। तो जो VantHoffFactor आई की वैल्यू होती है वो क्या होता है, इन दोनों का रेशियो, ठीक है, the ratio of the normal molar mass to the observed molar mass. अच्छा, ऑब्जर्व्ड मोलर मास को ही हम और भी क्या बोलते हैं, AbnormalMolarMasses of the solute, ठीक है, क्लियर है, बराबर है। तो एक छोटी सी डेफिनेशन मैं यहाँ पे मैथमेटिकल डेफिनेशन लिख देता हूँ VantHoffFactor की, क्लियर है। क्या बोलते हैं, the ratio, the ratio of the normal molar mass, normal molar mass to the, to the observed molar mass, observed molar mass, observed molar mass को हम क्या बोलते हैं, और AbnormalMolarMasses, ध्यान दीजिएगा, और एबनॉर्मल, एबनॉर्मल, ठीक है, abnormal, N O R M A L, ठीक है, ये एबनॉर्मल लिखा है मैंने, और AbnormalMolarMasses, मोलर मास, ठीक है, ऑफ किसका, द सॉल्यूट, ठीक है, ऑफ द सॉल्यूट। बात समझ गए। जो रेशियो होता है नॉर्मल मोलर मास, इसको मैं शॉर्ट में एनएमएम लिखूंगा बाद में, और AbnormalMolarMasses एएमएम, ठीक है। तो एनएमएम और एएमएम का जो रेशियो है, ठीक है, आप शॉर्ट में ऐसे याद रख सकते हैं, नॉर्मल मोलर मास को आप बोल लीजिए एनएमएम, ठीक है, याद रहेगा नॉर्मल मोलर मास। और जो ऑब्जर्व्ड मोलर मास है, ठीक है, उसी को हम बोलते हैं AbnormalMolarMasses, AbnormalMolarMasses AMM, AbnormalMolarMasses. तो जो एनएमएम और एएमएम का जो रेशियो होता है उसी को हम बोलते हैं आई। नॉर्मली जितना आना चाहिए था बट एबनॉर्मली जितना आ रहा है, ठीक है, क्लियर है। तो इसको देखिए मैं इस तरीके से एक्सप्रेशन के फॉर्म में लिखूं, ठीक है, तो एक्सप्रेशन के फॉर्म में हम लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, आई की वैल्यू क्या होगी, इज इक्वल टू, ठीक है, normal molar mass, normal molar mass divided by AbnormalMolarMasses, AbnormalMolarMasses. बात समझ गए, normal molar mass divided by AbnormalMolarMasses, ये हो जाता है हमारा आई का फर्स्ट फॉर्मूला, ठीक है। आई इस तरीके से हम कैलकुलेट करते हैं, ठीक है, बात समझ रहे हैं, या देखिए मैंने ये जो लिखा आई का फैक्टर, ठीक है, आई को लिखा मैंने किस टर्म में, ये मोलर मास के टर्म में। और अभी अभी हमने पीछा, पीछे बोला कि अगर मैं देखूं तो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज मोलर मास के क्या होती हैं, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती हैं। तो देखिए मैं क्या ऐसा लिख सकता हूं कि अगर नॉर्मल मोलर मास ऊपर आ रहा है तो जो नॉर्मल कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी वैल्यू है वो नीचे चली जाएगी, और जो एबनॉर्मल मोलर मास नीचे आ रहा है वो एबनॉर्मल कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी ऊपर आ जाएगी। या एबनॉर्मल को ही हम क्या बोल रहे हैं, ऑब्जर्व भी बोल रहे हैं। तो देखिए इसी फॉर्मूले को इस एक इस फॉर्म में भी लिखा जाता है कि जो आई की वैल्यू है, ठीक है, आई की वैल्यू इस तरीके से भी हम लिख सकते हैं। ध्यान दीजिए कैसे लिख सकते हैं हम, ठीक है, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज के टर्म में ऑब्जर्व्ड या abnormal value of colligative property, ठीक है, एबनॉर्मल बोलो ऑब्जर्व्ड बोलो एक ही चीज है, ठीक है। तो observed, observed value of, value of colligative property CP divided by normal value of, normal value of colligative property। बोलिए सही होगा। यहाँ नॉर्मल ऊपर था, यहाँ नॉर्मल नीचे चला आएगा, यहाँ एबनॉर्मल नीचे था, एबनॉर्मल ऊपर, एबनॉर्मल या ऑब्जर्व्ड एक ही चीज है, ठीक है। तो देखिए इस तरीके से भी मैं आई बोल सकता हूं, किस टर्म में, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी के टर्म में। बात समझ रहे हैं, क्योंकि कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी और मोलर मास एक दूसरे के क्या होते हैं, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। तो सीपी के टर्म में लिखना है तो ऐसा लिखिए, और मोलर मास के टर्म में लिखना है तो इस तरीके से लिखिए। क्लियर है, बात समझ रहे हैं। या नंबर ऑफ पार्टिकल के टर्म में लिखना है तो देखिए ध्यान दीजिए, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी तो नंबर ऑफ पार्टिकल के डायरेक्टली ही प्रोपोर्शनल होती है, है ना। तो यहां से देखिए मैं इक्वल लिख सकता हूं क्या, number of particles after dissociation और एसोसिएशन, क्योंकि ऑब्जर्व्ड वैल्यू तो क्या है कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी की, ठीक है, जब पार्टिकल क्या हो गए, या तो एसोसिएट हो गए या डिसोसिएट हो गए। और नॉर्मल वैल्यू तो क्या थी, ठीक है, N O R M A L, ठीक है, नॉर्मल वैल्यू तो क्या थी, जब एसोसिएशन या डिसोसिएशन नहीं हुआ था उस टाइम की कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी। क्लियर है। तो observed value of colligative property क्या हो जाएगी, कौन से number of particles, number of particles, particles किसके बाद, ठीक है, आफ्टर डिसोसिएशन और एसोसिएशन, आफ्टर डिसोसिएशन और एसोसिएशन। क्लियर है, बात समझ रहे हैं, मैंने शॉर्ट में लिख दिया है number of particles after dissociation और एसोसिएशन, क्योंकि वही तो भाई क्या है, observed value of colligative property या abnormal value of colligative property, ठीक है। और नॉर्मल तो कब आता है, जब कोई एसोसिएशन या डिसोसिएशन नहीं होता, ठीक है। तो यहां पे नीचे क्या लिख सकते हैं, नॉर्मल में number of particles, number of particles, ठीक है, विदाउट, विदाउट क्या, डिसोसिएशन, डिसोसिएशन और एसोसिएशन। क्लियर है, बात समझ गए? तो आई का हम नंबर ऑफ पार्टिकल के टर्म में भी इस तरीके से एक्सप्रेशन लिख सकते हैं, बराबर। आई होप आपको बात क्लियर हो गई होगी यहां से, ठीक है। तो आप याद रखिए सीधा आई की वैल्यू क्या होती है, normal molar mass divided by abnormal molar mass, या नॉर्मल मोलर मास को देखिए थियोरेटिकल मोलर मास भी बोलते हैं, AbnormalMolarMasses, experimental molar mass, है ना, ठीक है, क्लियर है। तो normal molar mass divided by abnormal molar mass, और उसके उल्टा हो जाएगा कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी के टर्म में। और अगर पार्टिकल्स के टर्म में लिखना है तो फिर colligative property number of particle के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं। बात क्लियर, बात समझ में आ रही है? अब ध्यान दीजिए, मैं आई की वैल्यू की बात करूं कि आई की वैल्यू कब लेस देन वन होगी, कब ग्रेटर देन वन होगी, कब इक्वल टू वन होगी, ठीक है। अब देखिए मैं अगर बात करूं जब सॉल्यूट ना तो एसोसिएट हो रहा था ना डिसोसिएट हो रहा था, ठीक है, जब सॉल्यूट ना तो एसोसिएट हो रहा था ना डिसोसिएट हो रहा था, एक नॉर्मल कंडीशन थी, तब तो उसके मोलर मास में कोई एबनॉर्मेलिटी आई नहीं होगी, है ना। तब तो फिर नॉर्मल मोलर मास और AbnormalMolarMasses क्या हो जाएंगे, इक्वल ही हो जाएंगे, कोई एबनॉर्मेलिटी नहीं आई होगी, है ना। तो जो आई की वैल्यू है तब उसकी वैल्यू किसके इक्वल होगी, वन के इक्वल होगी, ठीक है। ऐसे सॉल्यूट के लिए, ऐसे सॉल्यूट के लिए जो ना तो एसोसिएट होता है ना डिसोसिएट होता है, उसके लिए आई की वैल्यू क्या होगी, इक्वल टू वन होगी। क्यों होगी? क्योंकि उसमें कोई एबनॉर्मेलिटी आएगी नहीं, है ना, क्योंकि उसका नॉर्मल मोलर मास ही AbnormalMolarMasses दोनों इक्वल होंगे। क्लियर है? तो for neither association nor dissociation I की वैल्यू इक्वल होती है किसके, वन के। बात समझ रहे हैं, क्लियर है? तो मैं यहाँ पे आपके लिए नीचे लिख रहा हूं कि, ठीक है, या तो दूसरे पेज पे चलिए स्टार्ट करते हैं हम, ये आई की वैल्यूज भी आप समझ के चलिएगा, ठीक है। चलिए इस पे देखते हैं, क्लियर। तो ध्यान दीजिए, पहली कंडीशन, ठीक है, पहली कंडीशन क्या, फॉर सॉल्यूट्स, फॉर सॉल्यूट्स, ठीक है, which do not, which do not undergo, undergo dissociation, dissociation और एसोसिएशन, ठीक है, और एसोसिएशन, जो ना तो डिसोसिएट होते हैं ना एसोसिएट होते हैं, उनके लिए क्या है, आई की वैल्यू इक्वल टू वन होगी, क्योंकि उनका AbnormalMolarMasses तो कुछ होगा नहीं, नॉर्मल मोलर मास ही उनका AbnormalMolarMasses सब इक्वल होगा, ठीक है, क्लियर है। जैसे मैं एग्जांपल के लिए बात करूं, जैसे यूरिया हो गया है ना, यूरिया की बात करूं, सुक्रोज की बात करूं, ग्लूकोज की बात करूं, ठीक है, तो ये सब क्या है भाई, ये सब नॉन Electrolytes हैं, ये ना तो एसोसिएट होते हैं ना डिसोसिएट होते हैं, तो इनके लिए जो आई की वैल्यू होगी वो किसके इक्वल होती है, वन के इक्वल होती है। इसमें इनके मोलर मास में कोई एबनॉर्मेलिटी देखने को नहीं मिलती है। लेकिन अगर कोई सॉल्यूट अगर एसोसिएट हो रहा है, ठीक है, बराबर, कोई सॉल्यूट एसोसिएट हो रहा है, फॉर सॉल्यूट्स, ठीक है, अंडरगोइंग एसोसिएशन, अंडरगोइंग एसोसिएशन, ठीक है, अगर वो सॉल्यूट एसोसिएट हो रहा है तो ध्यान दीजिए एसोसिएट हो जाएगा तो हमने आई की वैल्यू क्या कही, आई की वैल्यू थी N M M normal molar mass divided by abnormal molar mass, ठीक है। अगर एसोसिएशन हो रहा है तो एसोसिएशन में तो मॉलिक्यूल जुड़ जाएँगे, तो जो ए एम एम की वैल्यू है एबनॉर्मल मोलर मास वो ज्यादा नहीं आएगी क्या M M, N M M से, नॉर्मल से तो ज्यादा ही आएगी ना। एसोसिएशन हो गया, मॉलिक्यूल्स आपस में जुड़ गए, जैसे एसिटिक एसिड वाला हमने देखा तो दो मॉलिक्यूल जुड़ गए तो 60 से कितना हो गया 120, तो वहाँ एबनॉर्मल मोलर मास कितना हो गया, होना चाहिए था 60, हो गया 120, तो 60 नॉर्मल था 120 एबनॉर्मल था, 60 बाई 120 क्या हो जाएगा, लेस देन 1 आ जाएगा, 1 बाई टू आ जाएगा। तो जब ए एम एम की वैल्यू एन एम एम से ज्यादा होगी, डिनोमिनेटर बड़ा होगा, तो आई की वैल्यू क्या हो जाएगी, आई की वैल्यू लेस देन 1 हो जाएगी। बात समझ रहे हैं, यहां से आई की वैल्यू क्या आएगी, लेस देन 1, क्योंकि भाई जो ए एम एम था वो एन एम एम से बड़ा होने लगेगा। क्लियर है, बात समझ गए। एबनॉर्मल मोलर मास, अब भाई एसिटिक एसिड के लिए मैं बोलूं तो वहां से कितना हो जाएगा, आई की वैल्यू वन बाई टू एक तरीके से, है ना, हंड्रेड परसेंट एसोसिएशन मान के चलूं तो, ठीक है, क्लियर है। नॉर्मल होना चाहिए था सिक्सटी, एबनॉर्मल हो जाता वन ट्वेंटी। क्लियर। चलिए अगली कंडीशन देखिए, थर्ड कंडीशन की for solutes, for solutes undergoing, undergoing what, dissociation, ठीक है, डिसोसिएशन, अगर कोई सॉल्यूट डिसोसिएट हो रहा है तो फिर से वही चीज, आई की वैल्यू क्या है, N M M normal molar mass divided by A M M abnormal molar mass. अब अगर डिसोसिएट होगा तो डिसोसिएट होगा, पार्टिकल्स टूट जाएँगे, और टूट जाएँगे तो मोलर मास कम होने लगेगा, तो यहाँ पे एबनॉर्मल मोलर मास की वैल्यू क्या आएगी, less than normal molar mass आएगी, होगी, बात समझ रहे हैं। तो यहाँ पे क्या होगा देखिए, जब नीचे वाली वैल्यू छोटी है ऊपर वाली वैल्यू बड़ी है, तो ये जो आई की वैल्यू आएगी ये क्या आएगी, ग्रेटर देन वन आएगी। क्लियर, बात समझ गए। तो ये ध्यान रखिएगा, एसोसिएशन में आई की वैल्यू लेस देन वन, डिसोसिएशन में आई की वैल्यू ग्रेटर देन वन, और जहाँ पे नाइदर एसोसिएशन ना और डिसोसिएशन कुछ नहीं हो रहा है वहाँ पे आई की वैल्यू एक के इक्वल आती है, वन के इक्वल आती है। तो एसोसिएशन में कम हो जाता है, डिसोसिएशन में ज्यादा हो जाता है, ऐसे ही याद रख सकते हैं, है ना, याद करने का तरीका। बाकी तो लॉजिक मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो अब देखिए जितने भी अब फॉर्मूलाज हैं, हमने VantHoffFactor आई पढ़ लिया, तो अब जितने भी फॉर्मूलाज हैं अब उनको VantHoffFactor आई के टर्म में हम क्या कर लेते हैं, कन्वर्ट कर लेते हैं। सारे फॉर्मूलाज के आगे क्या लग जाता है, आई लग जाता है।
ठीक है, क्लियर है? जो सारे जितने भी फॉर्मूलाज हमने पढ़े, ठीक है, अब VantHoffFactor को इंक्लूड करके सबको मॉडिफाई करते हैं ताकि exact value of molar mass हमें गेन हो। ठीक है, तो सारे के सारे फॉर्मूलाज क्या हो जाते हैं, आई के साथ एसोसिएट हो जाते हैं। क्लियर? तो मैं यहाँ पे देखिए साइड में आपको फिर से एक बार वो सारे फॉर्मूलाज बता रहा हूं किसके साथ, आई को इंक्लूड करते हुए। ठीक है, तो अब देखिए जितने भी फॉर्मूलाज हैं इंक्लूडिंग आई, उनका एक्सप्रेशन क्या हो जाएगा। देखिए हम सबसे पहले बात करते हैं किसकी, relative lowering in vapour pressure की। ठीक है, सबसे पहला जो हमने फॉर्मूला पढ़ा था वो क्या पढ़ा था, आर एल वीपी का, relative lowering of vapour pressure. इसका फॉर्मूला क्या पढ़ा था हमने, ठीक है, P A naught, P A naught minus P A divided by P A naught is equal to X B पढ़ा था, है ना। एक्स बी क्या था, सॉल्यूट का मोल फ्रैक्शन, तो आगे आई लगेगा उसके, आई एक्स बी, ध्यान दीजिएगा। ठीक है, ये आई के साथ आप फॉर्मूला याद रखेंगे। और मैं आपको एडवाइस करूंगा सारे फॉर्मूले अब हमेशा आई के साथ याद रखें। जब भाई नाइदर डिसोसिएशन नॉर एसोसिएशन की कंडीशन आएगी तो आई ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो आई को भूले क्यों, है ना, आई को तो अब हमेशा याद ही रखना है अब आपको। ठीक है, फॉर्मूले को अब हमेशा आई के साथ बोलिए। फिर दूसरा हमने कहा था क्या, elevation of boiling point, elevation of, ठीक है, एलिवेशन ऑफ बॉइलिंग पॉइंट, उसका फॉर्मूला हमने क्या पढ़ा था, डेल्टा टीबी। डेल्टा टीबी की वैल्यू केबी इंटू एम थी, उसमें भी अब आगे क्या लग जाएगा, I, I KB into M, है ना। एम क्या था, मोलैलिटी ऑफ सॉल्यूट। ठीक है, ऐसे ही depression of freezing point, depression in freezing point का जो फॉर्मूला पढ़ा था, फ्रीजिंग पॉइंट, ये मैं सब शॉर्ट में लिख दे रहा हूँ, relative lowering of vapour pressure, elevation in boiling point, depression of freezing point, तो उसका फॉर्मूला हमने पढ़ा था डेल्टा टीएफ। अब डेल्टा टीएफ की जो वैल्यू हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, आई के एफ इंटू एम, इसमें भी आगे आई लगा दिया। ठीक है, सब में आई का टर्म इंट्रोड्यूस हो जाएगा Electrolytes के लिए। नॉन इलेक्ट्रोलाइट में आई लगाए ना लगाए चलेगा, आई लगाएंगे भी तो भी वैल्यू कितनी रखेंगे, वन रखेंगे। ठीक है, ये तीसरा हो गया आपके पास। चौथा देखिए क्या हो जाएगा, फोर्थ, फोर्थ क्या था, ऑस्मोटिक प्रेशर, ओपी। ओपी की वैल्यू क्या लिखी थी, pi is equal to C R T, वो भी अब क्या हो जाएगा चेंज होके, pi is equal to I C R T. बात समझ गए, pi is equal to I C R T. तो ये जितने भी फॉर्मूलाज पढ़े थे हमने, ये चार के चार, सबको क्या करेंगे, आई के साथ अब एसोसिएट कर देंगे। ठीक है, जोड़ देंगे अब उसमें, बराबर, मतलब आई का टर्म इंट्रोड्यूस कर देंगे। क्लियर? तो अब ध्यान दीजिए, अब हमेशा क्वेश्चन पढ़ते टाइम अब हमें क्या ध्यान देना है, क्वेश्चन पढ़ते टाइम अब हमें ध्यान रखना है कि कहीं कोई इलेक्ट्रोलाइट तो हमें एज अ सॉल्यूट नहीं दिया हुआ है। अभी तक जितने हमने न्यूमेरिकल किए उसमें कहीं भी हमने Electrolytes नहीं लिए थे। हर जगह किसका मैं हमेशा एग्जांपल देता था, हर जगह यूरिया ले लेता था, ग्लूकोज, सुक्रोज, तो उसमें आई की जरूरत ही नहीं पड़ती थी। आपको समझ में आ रहा है, है ना? पीछे जितने भी हमने न्यूमेरिकल किए उनमें हमेशा हमने यूरिया, ग्लूकोज, सुक्रोज यही लिए, कभी भी हमें हमने NaCl नहीं लिया, कभी भी हमने Na2SO4 नहीं लिया, कभी भी हमने एसिटिक एसिड का polar solvent non polar solvent के अंदर कंडीशन नहीं लिया, ठीक है। तो वहां कभी आई की जरूरत पड़ी नहीं रही थी, तो वहां ये बिना आई वाले फॉर्मूले भी क्या कर रहे थे, यूज में आ रहे थे। बट अब यहाँ पे जितने भी ये फॉर्मूला यूज करने हैं वो सब क्या होने चाहिए, आई के साथ होने चाहिए, ठीक है, क्लियर है। अब एक चीज और देखिए यहीं पे, ठीक है, फिर हमारी ये थियरी पोर्शन कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। एक चीज और क्या है, अब हमने कहा चलो एसोसिएशन या डिसोसिएशन का केस तो हमने पढ़ लिया, लेकिन क्या पता जो हमने सॉल्यूट डाला है उसका पूरा हंड्रेड परसेंट एसोसिएट या डिसोसिएट ना हो रहा हो। बात समझिए, जैसे मैंने क्या किया, Na2SO4 को पानी के अंदर डाला तो उसका हंड्रेड पार्टिकल्स हमने डाला, वो हंड्रेड का हंड्रेड नहीं टूटा, उसमें से ट्वेंटी परसेंट का डिसोसिएशन हो गया, एट्टी परसेंट का डिसोसिएशन नहीं हुआ। तो अब लो एक नई कहानी आ जाएगी, भाई कुछ टूटा कुछ नहीं टूटा, तो, तो भाई फिर नंबर ऑफ पार्टिकल हमें फिर एग्जैक्टली कैलकुलेट करने के लिए किसको ध्यान में रखना पड़ेगा, DegreeOfDissociation को भी ध्यान में रखना पड़ेगा। बात समझ रहे हैं? ऐसा भी तो दे सकता है ना कि भाई हमने जो सॉल्यूट डाला है वो हंड्रेड परसेंट डिसोसिएट नहीं हुआ, उसका पचास परसेंट पार्ट, साठ परसेंट पार्ट, सत्तर परसेंट पार्ट उतना ही डिसोसिएट हुआ और बाकी वैसे ही रह गया। अब सोचिए मैंने सौ पार्टिकल्स पानी में डाले, ए बी टाइप के, ए बी टाइप के सौ पार्टिकल्स पानी में डाले, उसमें से पचास परसेंट का ही डिसोसिएशन हुआ, पचास वैसे ही रह गए, तो पचास वैसे ही रह गए वो तो अलग हो गए, पचास जो टूट गए वो पचास सौ बना देंगे, तो टोटल कितना हो जाएगा, वन फिफ्टी हो जाएगा, पचास बिना टूटे हुए, और पचास जो टूट गए थे ए बी टाइप के ए प्लस बी माइनस में वो सौ बन गए, तो सौ प्लस पचास कितना हो गया, वन फिफ्टी हो गया। क्लियर है? तो ऐसी कंडीशन में नंबर ऑफ पार्टिकल का हमें क्या एग्जैक्ट कैलकुलेशन करना पड़ेगा, और उसके लिए फिर क्या पता होना चाहिए कितना परसेंट एसोसिएट या डिसोसिएट हुआ है। क्लियर है? तो अब देखिए यहाँ पे हम किस टर्म को और इंट्रोड्यूस करेंगे, DegreeOfAssociation and DegreeOfDissociation alpha को, है ना। अल्फा जो हम पढ़ते थे कभी किस वाले चैप्टर में हमने पढ़ा हुआ है, आयनिक इक्विलिब्रिया के चैप्टर में अल्फा के टर्म में हम कैलकुलेशन करते थे कि हमने शुरू में सी मोल लिया, उसमें से सी अल्फा चला गया, कितना बचा, सी माइनस सी अल्फा बचा, कितना बना, सी अल्फा बना, सी अल्फा बना। वो वाला कैलकुलेशन आपको कुछ कुछ याद आ रहा होगा, है ना, याद आ रहा है कुछ कुछ आपको, ठीक है। तो चलिए अब हम पहले हम चलते हैं, पहले वो अल्फा के टर्म में अब इस आई को कैलकुलेट करेंगे। ये जो आई हमने अभी तक देखा VantHoffFactor, उसको अल्फा के टर्म में भी क्या करेंगे हम यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे। तो वो भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है, ठीक है। तो उसको करके इस लेक्चर को फिर फिनिश करेंगे हम। ध्यान से देखिए, दोनों के लिए मैं डेरिवेशन करूंगा छोटा सा, एक डिसोसिएशन के लिए भी और एक एसोसिएशन के लिए भी। क्लियर है? ये लेक्चर मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप इस लेक्चर को एक से दो बार, कम से कम दो बार तो जरूर देखिएगा, ठीक है। और अपने हाथ से नोट बनाइए, वो सबसे बेस्ट होता है, ठीक है। खुद से नोट बनाने की कोशिश करिए, ठीक है। क्लियर है? तो ध्यान दीजिए, मैं बात करूं अगर DegreeOfDissociation के टर्म में, ठीक है, ठीक है, पहला मैं लेता हूं फर्स्ट कंडीशन, ठीक है, फर्स्ट कंडीशन मैं लेता हूं किसके लिए, DegreeOfDissociation, DegreeOfDissociation, ठीक है, DegreeOfDissociation अल्फा क्या होता था, DegreeOfDissociation हमने पढ़ा हुआ है इलेवेंथ में, है ना। DegreeOfDissociation अल्फा होता था dissociated moles divided by total moles, है ना। DegreeOfDissociation अल्फा की वैल्यू क्या होती थी, ठीक है, अल्फा से डिनोट करते थे, और अल्फा की वैल्यू क्या होती थी, number of moles of the substance dissociated divided by total number of moles of the solute taken. भाई कितना डिसोशिएट हुआ डिवाइड बाय कितना हमने शुरू में लिया था, यही होता था, है ना। क्लियर है? तो मैं सीधा उसको डायरेक्ट शॉर्ट में लिख रहा हूं। अल्फा की वैल्यू क्या होती थी, डिसोशिएटेड मोल्स और डिवाइडेड बाय टोटल मोल्स, ऐसा बोल सकते हैं, dissociated moles divided by total moles, ये हो जाता था हमारा DegreeOfDissociation अल्फा, ठीक है। अब चलिए, अब सपोज करिए मैंने कोई इलेक्ट्रोलाइट लिया हुआ था, ठीक है, कोई इलेक्ट्रोलाइट लिया हुआ था, किस टाइप का, ए एन टाइप का, ए एन टाइप का, इसके अंदर N number of particles present थे और ये डिसोशिएट हो गया, ठीक है, डिसोशिएट हुआ। अब कुछ डिसोशिएट हुआ, कुछ डिसोशिएट नहीं हुआ, और अगर डिसोशिएट हुआ तो एन मोल ऑफ ए बना दिया, सारे उसके पार्टिकल सेपरेट हो गए। जैसे सपोज करिए यहाँ पे क्या था, ठीक है, यहाँ पे हमारे पास था KCl, उसने टूट के K plus Cl minus, तो एक मोल ने कितने दे दिए, टू मोल हमें दे दिए, ठीक है। अब मैं कुछ एज्यूम करता हूं यहाँ पे, जैसे अपने इक्विलिब्रिया में एज्यूम करते थे, क्या करते थे कि AN का इनिशियली, है ना, इनिशियल में लेते थे, इनिशियल, इनिशियली क्या किया, AN के C मोल्स पर लीटर लिए हुए थे, इसका कंसंट्रेशन कितना था, C था, और शुरू में Na तो क्या था, जीरो था, है ना, ए के कुछ भी वहां पे पार्टिकल्स प्रेजेंट नहीं थे, तो शुरू में उसका कंसंट्रेशन जीरो था। अब देखिए एट इक्विलिब्रिया, है ना, एट इक्विलिब्रिया, जब इक्विलिब्रिया आई होगी तो देखिए C में से हमने सपोज किया कितना चला गया, C अल्फा चला गया। भाई डिसोसिएशन के टर्म में हम अल्फा लिखते थे तो कैसे लिखते थे, इक्विलिब्रिया में C में से कितना गया, C अल्फा चला गया। अब C में से C अल्फा अगर चला गया तो इधर कितना बनेगा, इसके एक मोल से इसका N मोल बनता है, तो अगर C अल्फा गया तो इधर कितना बनेगा, N C अल्फा बनेगा, बनेगा भाई इसके एक मोल से इसका N मोल बनता है, तो अगर इस C में से मैंने C अल्फा निकाला तो उधर N से मल्टीप्लाई होके बनेगा ना, N C अल्फा बनेगा, ठीक है। तो अब देखिए डिसोशिएटेड मोल्स, है ना, डिसोशिएटेड मोल्स हमारे कितने हो गए, हमारे पास C अल्फा हो गए, ठीक है, बात समझ रहे हैं।
और हमारे पास टोटल जो मोल बचा आफ्टर, ठीक है, after dissociation, total mole after dissociation वो कितना बचा, ठीक है, टोटल मोल आफ्टर डिसोसिएशन हमारा देखिए बचा, ये कितना हो गया, C माइनस सी अल्फा, इसका इतना बचा था इस ए एन का, और एन ए का कितना बचा था, प्लस एन सी अल्फा, ठीक है, क्लियर है, बात समझ रहे हैं। तो यहाँ से देखिए क्या हो जाएगा, यहाँ से वैल्यू हो जाती है, अगर मैं यहाँ पे सी कॉमन ले लूं, ठीक है, यहाँ पे अगर मैं सी कॉमन ले लूं तो सी कॉमन लेके मैं लिख सकता हूं, ठीक है, क्या, one minus alpha plus N alpha, ठीक है, बात समझ रहे हैं, क्लियर है। ये आफ्टर डिसोसिएशन ये पार्टिकल्स थे, और ये शुरू में पार्टिकल्स कितने लिए होते हैं, सी मोल्स पर लीटर। अब ध्यान दीजिए, आई की वैल्यू हमने पीछे क्या लिखी, ये तो समझ में आ गया ना भाई, इतने पार्टिकल्स टोटल बचे थे, इतने मोल बचे थे, सी में से सी अल्फा चला गया था तो ए एन का सी माइनस सी अल्फा बचा था, और एन ए का कितना बना था, एन सी अल्फा बना था। तो आफ्टर डिसोसिएशन जो टोटल पार्टिकल्स बचे थे वो कितने बचे थे, इतने बचे थे। आई की वैल्यू क्या है, देखिए आई की वैल्यू अभी अभी हमने पीछे बोला कि observed value of colligative property divided by observed value of colligative property, मैं लिख देता हूं चलिए आपके लिए, observed value of colligative property divided by, ठीक है, नीचे क्या आता है, normal value of colligative property, यही बताया आपको कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी के टर्म में, normal value of colligative property. अच्छा, ऑब्जर्व्ड वैल्यू किस पे डिपेंड करेगी, ऑब्जर्व्ड वैल्यू ये वाली नंबर्स पे डिपेंड करेगी, और नॉर्मल कितने नंबर्स होने चाहिए थे, सी होने चाहिए थे अगर कोई डिसोसिएशन एसोसिएशन नहीं होता तो। Observed value in number of particles पे डिपेंड करेगी, है ना, जो कि आफ्टर डिसोसिएशन या एसोसिएशन बने हैं। और जो normal value of colligative property है वो किस पे डिपेंड करेगी, वो तो जब कोई एसोसिएशन या डिसोसिएशन नहीं होता तो, तो उस समय नॉर्मल कंडीशन होती। क्लियर है। तो यहाँ पे देखिए आई की वैल्यू क्या आएगी, ऊपर आएगा ये वाले number of particle C one minus alpha plus N alpha और डिवाइडेड बाय ये नॉर्मल वैल्यू किन पार्टिकल्स पे डिपेंड करती है, जब कोई एसोसिएशन डिसोसिएशन नहीं होता। तो देखिए यहाँ से आई का फॉर्मूला आ जाता है, ये सी से ये सी कैंसिल हो जाएगा। For dissociation I in terms of alpha का फॉर्मूला क्या हो जाता है, I is equal to one minus alpha plus N alpha. ये चीज आपको यहाँ पे याद करना है, ठीक है। बाकी डेरिवेशन तो एक ही मिनट का काम है, है ना, तुरंत डिराइव भी कर सकते हैं, लेकिन इस तरीके से आपको याद करना है आई का formula for dissociation, I is equal to one minus alpha plus N alpha, ठीक है। ये देखिए इस टाइप की कंडीशन के लिए है, कंडीशन को चेंज करेंगे तो हो सकता है इस फॉर्मूले को हम चेंज कर लें, ठीक है, बात समझ रहे हैं, क्लियर है। अब यानी कि अल्फा को भी हम निकाल के अलग लिख सकते हैं, कभी कभी अल्फा के टर्म में भी ये फॉर्मूला लिखा होता है, तो चलिए अल्फा को इधर कर लीजिए, तो क्या हो जाएगा, अल्फा है ना, अल्फा उधर जाएगा, माइनस अल्फा प्लस अल्फा हो जाएगा, माइनस एन अल्फा हो जाएगा, is equal to one minus I हो जाएगा, आई को उधर भेज दिया। तो देखिए अल्फा कॉमन ले लीजिए तो क्या बचेगा अंदर वन माइनस एन, और उधर डिवाइड में चला जाएगा तो अल्फा की वैल्यू क्या हो जाएगी, one minus I divided by one minus N. ये देखिए अल्फा का फॉर्मूला एक इस टर्म में लिख सकते हैं, है ना, अल्फा को आई के टर्म में, एन के टर्म में। क्लियर है? एन क्या है, जितने पार्टिकल्स हमें आफ्टर डिसोसिएशन एसोसिएशन मिलेंगे। जैसे केसीएल को तोड़ा तो एन की वैल्यू वहां पे क्या आएगी, टू आएगी। बात समझ रहे हैं, ठीक है। NaCl को तोड़ा, एन की वैल्यू टू, जितने पार्टिकल्स बनेंगे आफ्टर डिसोसिएशन, ठीक है, वही एन की वैल्यू है। इसी को देखिए हम ऐसे भी लिख सकते थे, माइनस कॉमन ले लेते तो अल्फा ऐसे भी तो लिख सकते थे ना, I minus one divided by N minus one, ऐसे भी लिख सकते थे। बात समझ रहे हैं, ठीक है। तो अलग अलग एक्सप्रेशंस हैं, बट मैं आपको सजेस्ट करूंगा एक ये फॉर्मूला बस आप याद रखिए, for dissociation I is equal to one minus alpha plus N alpha, ठीक है, क्लियर है। ऐसे ही देखिए सिमिलरली एसोसिएशन के लिए कर लेते हैं, ठीक है। एसोसिएशन होगा तो उस टर्म में DegreeOfAssociation के टर्म में, ठीक है। तो ध्यान दीजिए एसोसिएशन के टर्म में अगर मैं करूं तो सिमिलर मैनर में कर रहा हूं, DegreeOfAssociation. अब अल्फा वहां पे भी टर्म अल्फा से ही डिनोट करते हैं, बट वो सामने आप एक्सप्रेस करेंगे भाई कि DegreeOfDissociation बोल रहे हैं या DegreeOfAssociation के टर्म में बोल रहे हैं, ठीक है। तो यहां से देखिए मैं दूसरा एक आपके लिए हैशटैग बनाता हूं और इस बार करने वाले हैं हम DegreeOfAssociation के टर्म में आई को, DegreeOfAssociation के टर्म, ठीक है। अब देखिए एसोसिएशन के टर्म में बोलूं तो मैंने सपोज करिए इस तरीके से सपोज किया कि मेरे पास पहले n mole of A particles थे, ठीक है, n mole of A particles थे, और इन्होंने एसोसिएट होके क्या बना लिया, ए एन बना लिया, एक single molecule. N single molecule ने मिलके वन मॉलिक्यूल बना दिया, एन सिंगल मॉलिक्यूल्स ने मिलके वन मॉलिक्यूल बना दिया, ठीक है। तो फिर देखिए अब यहाँ पे मैं क्या करूं, मैंने शुरू में क्या लिया एट इनिशियल कंडीशन में, ठीक है, इनिशियली अगर मैं कहूं इनिशियल केस में, फिर वैसे मैंने लिया अगर इनिशियल कंसंट्रेशन सी माना इसका जीरो था, ठीक है। तो एट इक्विलिब्रियम क्या हो जाएगा, एट इक्विलिब्रियम सपोज करिए सी में से कितना चला गया, सी में से सी अल्फा चला गया, तो अब इधर कितना बनेगा, सी अल्फा बाई एन बनेगा। ध्यान दीजिएगा एन मोल से वन मोल बनता है तो C alpha divide by N mole बनेगा, है ना, क्लियर है। तो यहां से फिर देखिए अगर मैं बात करूं इस समय टोटल मोल एट इक्विलिब्रियम कितने हो जाएंगे, ये सब जोड़ दूं, जोड़ दो तो कितना हो जाएगा, C minus C alpha plus C alpha by N. यहां से देखिए मैं सी को कॉमन ले लूं तो इक्वल क्या हो जाएगा, C one minus alpha plus alpha by N. फिर से देखिए वैसे ही आई की वैल्यू लिखूंगा जैसे पीछे लिखा, आई क्या होता है, observed value of colligative property, observed value of CP, value of CP divided by क्या होता, Normal value of CP, normal value of CP, तो ऑब्जर्व्ड वैल्यू किन पार्टिकल्स पे डिपेंड करेगी, इस पे, है ना, C one minus alpha plus alpha by N. और नॉर्मल कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी किस पे डिपेंड करती है, जब कोई एसोसिएशन डिसोसिएशन नहीं होता। फिर देखिए सी कैंसिल होगा, तो देखिए एसोसिएशन के लिए आई का फॉर्मूला क्या होता, one minus alpha plus alpha by N. बात क्लियर है? वहां देखिए बस ये एन मल्टीप्लाई में था, यहाँ पे एन डिवाइड में। अच्छा एन की वैल्यू क्या होगी, जैसे दो एसिटिक एसिड ने मिलकर एक एसिटिक एसिड बनाया था, तो यहाँ एन की वैल्यू क्या रखेंगे, टू रखेंगे। ध्यान दीजिएगा, दो मिलके एक बनाए तो टू, तीन मिलके एक बनाए तो थ्री, एन की वैल्यू वही है कि कितने पार्टिकल्स एसोसिएट हुए हैं। क्लियर है? यहाँ पे भी देखिए अल्फा के टर्म में मैं लिखना चाहूँ तो फॉर्मूला लिख सकता हूँ, अल्फा को इधर ले लूं, अल्फा तो क्या हो जाएगा, ये प्लस में हो जाएगा और माइनस अल्फा बाई एन की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन माइनस आई के इक्वल हो जाएगी। ठीक है, यहाँ से अल्फा कॉमन ले लूं तो अल्फा कॉमन ले लूंगा तो क्या हो जाएगा, अल्फा कॉमन ले लेता हूं तो अंदर बचेगा one minus one by N, one minus one by N is equal to one minus I. ठीक है, तो यहां से देखिए मैं लिख सकता हूं क्या, अल्फा की वैल्यू किसके इक्वल हो जाएगी, ठीक है, one minus I divided by one minus one by N, इसके इक्वल लिख सकता हूं ऐसे टर्म में जैसे पीछे लिखा हमने। बात क्लियर है, बात समझ रहे हैं, इधर आई है। ठीक है, ये ऐसी को चाहिए तो उल्टा करके भी लिख सकते थे कि I minus one divided by one by N minus one. ठीक है, इसको ऐसे भी लिख सकते थे I minus one divided by one by N minus one. Clear है, बात समझ रहे हैं? तो ये कभी-कभी अल्फा के टर्म्स में भी हमें जरूरत पड़ती है और ऐसे क्वेश्चंस काफी इंपॉर्टेंट होते हैं जहां DegreeOfDissociation या एसोसिएशन की बात होती है। ठीक है, तो मैं न्यूमेरिकल्स को इस लेक्चर में लेके नहीं आ रहा हूं। अगला जो लेक्चर होगा, ठीक है, वो प्योरली इन सारे जितने भी आज हमने टॉपिक्स पढ़े हैं इनके बेसिस पे हम बहुत सारे अच्छे अच्छे क्वेश्चंस करने वाले हैं। तो इन कॉन्सेप्ट्स को फटाफट क्लियर कर लीजिए। ठीक है, लेक्चर को दो बार तीन बार जब तक आपको समझ में ना आए उसको रिवाइज करिए। ठीक है, अच्छे से उसको मेमोराइज करिए, चीजों को समझिए। फिर हम चलते हैं अगले लेक्चर पे जिसमें हम करने वाले हैं VantHoffFactor, dissociation, association से रिलेटेड बहुत सारे इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स को। ठीक है, तो पढ़ते रहिए, नेक्स्ट लेक्चर को देखिए। Take care.